नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन किसान मौसम खबर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आदिति शर्मा। आज के मौसम खबर में आपको बताएंगे देश में कहां होगी बरसात, कहां चलेंगी तेज हवाएं, कैसी रहेगी तापमान की स्थिति और किसानों के लिए कृषि सलाह भी। लेकिन आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर।
2 दिन उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में काफी भारी बरसात के आसार। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी भारी बारिश का अनुमान। जम्मू कश्मीर और लद्दाख में 2 दिन कहीं कहीं होगी बारिश। केरल और लक्षद्वीप के भी ज्यादातर हिस्सों में बरसेंगे बादल। पश्चिमी मध्य अरब सागर में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलेंगी तेज हवाएं। मछुआरों को इन इलाकों में ना जाने की सलाह।
आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं मौसम से जुड़ी कुछ खास खबरों के साथ।
भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक कल उत्तराखंड में कहीं कहीं भारी बरसात का अनुमान जताया जा रहा है। इसके साथ ही पूर्वी उत्तर प्रदेश में आज और कल भारी से भारी वर्षा के आसार हैं। वहीं 2 दिन असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में भारी बरसात हो सकती है। इसके साथ ही उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में 2 दिन काफी भारी वर्षा की संभावनाएं हैं। वहीं 2 दिन बिहार और कल झारखंड में भारी से भारी बरसात देखने को मिल सकती है। बात करेंगे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और गुजरात की, तो बता दें 2 दिन यहां भी कुछ इलाकों में भारी वर्षा का अनुमान है। तो 2 दिन मध्य महाराष्ट्र और कल मराठवाड़ा में भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही 2 दिन तटीय आंध्र प्रदेश और कल तेलंगाना में भारी वर्षा की संभावनाएं नजर आ रही हैं। वहीं तटीय कर्नाटक में 2 दिन कहीं कहीं भारी वर्षा हो सकती है। वहीं बता दें आपको 2 दिन पश्चिमी राजस्थान में कहीं कहीं गर्म हवाएं चल सकती हैं। तो कल उत्तराखंड और 2 दिन उत्तर प्रदेश में भी तेज हवाएं चलने के आसार हैं। असम और मेघालय में आज कहीं कहीं तेज हवाएं चल सकती हैं। तो 2 दिन बिहार और झारखंड में तेज हवाएं चलने का अनुमान जताया जा रहा है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और विदर्भ में 2 दिन तेज हवाओं के आसार बने हुए हैं। तो 2 दिन तटीय आंध्र प्रदेश में कहीं कहीं तेज हवाओं की संभावनाएं हैं।
तो ये थी मौसम से जुड़ी कुछ खास खबरों का हाल। बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं मौसम पूर्वानुमान की और आपको बता दें कि आगे आने वाले दिनों में देश के कौन से वो इलाके हैं जहां बादल बरस सकते हैं और कहां-कहां मौसम साफ बने रहने की संभावनाएं हैं। आइए नजर डालते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
mausamvibhag के अनुसार आज और कल जम्मू कश्मीर और लद्दाख में कहीं कहीं बारिश होगी। हिमाचल प्रदेश में आज और उत्तराखंड में 2 दिन कुछ हिस्सों में बरसात के आसार हैं। इसी तरह 2 दिन पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में कहीं कहीं वर्षा होगी। पूर्वी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 2 दिन ज्यादातर स्थानों पर बारिश का अनुमान है। इसके साथ ही 2 दिन पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान में कहीं कहीं बारिश हो सकती है। mausamvibhag की माने तो पूर्वी भारत में 2 दिन बिहार, झारखंड और ओडिशा में अनेक जगह बरसात के आसार हैं। गांगे पश्चिम बंगाल में 2 दिन कई इलाकों में पानी बरसेगा। 2 दिन उप हिमालय पश्चिम बंगाल और सिक्किम में बरसात होगी। दूसरी ओर अरुणाचल प्रदेश में 2 दिन अधिकतर हिस्सों में वर्षा की संभावना है। 2 दिन असम और मेघालय में ज्यादातर स्थानों पर बादल बरसेंगे। नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में ज्यादातर जगह बरसात होगी। मध्य भारत की बात करें तो 2 दिन पूर्वी और पश्चिमी मध्य प्रदेश में अधिकतर जगह वर्षा का अनुमान है। छत्तीसगढ़ और विदर्भ में 2 दिन ज्यादातर इलाकों में वर्षा के आसार हैं। पश्चिम भारत में गुजरात और सौराष्ट्र कच्छ में कई स्थानों पर वर्षा के आसार हैं। कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा में 2 दिन ज्यादातर हिस्सों में बारिश होगी। रुख करते हैं दक्षिण भारत का। 2 दिन तटीय आंध्र प्रदेश, रायलसीमा और तेलंगाना में अनेक जगह बारिश के आसार हैं। तमिलनाडु और पुदुचेरी में 2 दिन कहीं कहीं बरसात होगी। 2 दिन तटीय, उत्तरी और दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक में अधिकतर इलाकों में बारिश होगी। केरल और लक्षद्वीप में 2 दिन ज्यादातर जगह बरसात का अनुमान है। अंडमान निकोबार में कई हिस्सों में बारिश की संभावना है।
तो जाना आपने मौसम पूर्वानुमान का हाल। आइए बढ़ते हैं आगे और अब आपको जानकारी देते हैं पिछले 24 घंटों के दौरान देश में कहां बरसे बादल, कहां चली तेज हवाएं, क्या कुछ खास रहा मौसम के हाल में।
पिछले 24 घंटों की बात करें तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख और गिलगित में कहीं कहीं बरसात हुई। हिमाचल प्रदेश में भी कहीं कहीं बादल बरसे, तो वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी कुछ जगहों पर पानी बरसा। अरुणाचल प्रदेश में कुछ जगह तो असम, मेघालय के कई हिस्सों में वर्षा हुई। वहीं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी कहीं कहीं बरसात हुई। पश्चिमी राजस्थान और सौराष्ट्र कच्छ में कहीं कहीं बादल बरसे, तो मराठवाड़ा में कई स्थानों पर तो कोंकण गोवा में अधिकतर जगहों पर वर्षा हुई। तटीय आंध्र प्रदेश में कुछ हिस्सों में तो तेलंगाना के कई इलाकों में बारिश हुई। केरल में कुछ जगह तो लक्षद्वीप में ज्यादातर स्थानों पर बादल बरसे। जम्मू कश्मीर, लद्दाख और गिलगित में तेज हवाएं चलीं, तो हिमाचल प्रदेश में भी कहीं कहीं तेज हवाएं चलीं पिछले 24 घंटों के दौरान। वहीं असम और मेघालय की बात करें तो यहाँ भी कुछ इलाकों में तेज हवाएं चलीं। उप हिमालय पश्चिम बंगाल और सिक्किम के साथ ओडिशा में भी कुछ इलाकों में तेज हवाएं चलीं। वहीं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कहीं कहीं तेज हवाएं चलीं, तो पश्चिमी राजस्थान और मराठवाड़ा में भी तेज हवाएं चलीं। वहीं पश्चिमी राजस्थान की बात करें तो कुछ हिस्सों में गर्म हवाएं भी चलीं पिछले 24 घंटों के दौरान।
तो जान लिया अभी आपने पिछले 24 घंटों के दौरान के Mausam ka haal. बढ़ते हैं अगर अब आपको जानकारी देते हैं तापमान की स्थिति के बारे में और आपको बता दें सबसे पहले कैसी रही अधिकतम तापमान की स्थिति।
सबसे पहले बात करेंगे अधिकतम तापमान की। पिछले 24 घंटों के दौरान पूर्वी मध्य प्रदेश में कुछ जगह और पूर्वी राजस्थान के कई स्थानों पर अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले 3 से 5 डिग्री ऊपर रहा। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के ज्यादातर हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले 1.5 से 3 डिग्री ऊपर रहा। सौराष्ट्र कच्छ के कई इलाकों और कोंकण गोवा में कुछ जगह अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले 1.5 से 3 डिग्री ऊपर रहा। इसके विपरीत अंडमान निकोबार में कई स्थानों पर अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले 3 से 5 डिग्री नीचे रहा। अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य के मुकाबले 1.5 से 3 डिग्री तक नीचे दर्ज किया गया। वहीं देश के मैदानी इलाकों में सबसे ज्यादा तापमान पश्चिमी राजस्थान में रहा। पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर में अधिकतम तापमान 44.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
इसी के साथ आइए अब आपको बता देते हैं न्यूनतम तापमान का हाल किस प्रकार दर्ज किया गया।
अब बात करेंगे न्यूनतम तापमान की। पश्चिमी राजस्थान में कुछ जगह न्यूनतम तापमान सामान्य की तुलना में 5 डिग्री ज्यादा रहा। जम्मू कश्मीर में कहीं कहीं न्यूनतम तापमान सामान्य की तुलना में 3 से 5 डिग्री ज्यादा रहा। वहीं गुजरात में अधिकतर जगह न्यूनतम तापमान सामान्य की तुलना में 1.5 से 3 डिग्री ज्यादा रहा। देश के मैदानी इलाकों में सबसे कम तापमान विदर्भ के अमरावती में रहा। यहां पारा 20.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
तो जाना आपने पिछले 24 घंटों के दौरान देश के अलग अलग क्षेत्रों में कैसा रहा अधिकतम और न्यूनतम तापमान का हाल। इसी के साथ बुलेटिन में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। आप कहीं मत जाइए, जल्द ही हाजिर होंगे। बने रहिए दूरदर्शन किसान पर और देखते रहिए मौसम खबर।
बीमारियों से कैसे बचेगी फसल? मवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज, कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेषज्ञ देंगे जवाब। देखिए हेलो किसान लाइव सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे।
ये कामयाबी है अन्नदाता की। ये कहानी है खेत और खलिहानों की। कैसे करें अपने पशुओं की देखभाल, जानिए गांव-गांव के किसानों का हाल। देखिए गांव किसान सोमवार से शुक्रवार दोपहर 12:05 पर।
ब्रेक के बाद दूरदर्शन किसान के मौसम खबर में आप सभी का फिर से स्वागत है। अब बुलेटिन में बात होगी खेती किसानी की और खेती किसानी में आपको बता दें कि ये समय बहुत ही महत्वपूर्ण चल रहा है। कई फसलों की बुआई और रोपाई की जा रही है और ऐसे में ज़रूरी हो जाता है कि समय समय पर कृषि विशेषज्ञों की सलाह हमारे किसान लेते रहें ताकि ये कार्य सावधानीपूर्वक और अच्छी तरह से हो पाए। और क्या है हमारे कृषि विशेषज्ञों की सलाह हमारे किसानों के लिए बुआई और रोपाई को लेकर इस मौसम में, आइए जानने के लिए नजर डाल लेते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
अरुणाचल प्रदेश में किसान धान के खेत में बांध बनाए। धान के खेत में फसलों को उचित तरीके से ढके। अदरक, केले और मक्के के खेत में पानी की निकासी की व्यवस्था करें। इसके अलावा असम में किसान धान की रोपाई कर ले, कपास की बुआई भी करे। सूरजमुखी की बुआई के लिए नर्सरी तैयार कर ले। मेघालय में धान की बुआई के लिए नर्सरी तैयार करे। नागालैंड में मूंगफली और सोयाबीन की बुआई कर ले। मणिपुर में सोयाबीन की बुआई करे। खरीफ फसलें मक्के, मूंगफली, उड़द और धान की भी बुआई कर ले। मणिपुर में अदरक की रोपाई करे। किसान पॉली हाउस में फूल गोभी और हरी गोभी की नर्सरी तैयार कर ले। खरीफ धान की बुआई कर ले। बारिश के दौरान जल निकासी का उचित प्रबंध कर ले।
तो अभी आपने जान लिया कि इस मौसम को ध्यान में रखते हुए आप कौन कौन से कृषि कार्य कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगर अब बात करते हैं आज की फसल की, और आज की फसल में हम बात करेंगे तोरी की खेती के बारे में। ये जो समय है तोरी की खेती के लिए बिल्कुल उपयुक्त है, लेकिन आपको अच्छी पैदावार तभी मिलेगी जब आप शुरुआत से लेकर इसकी तुड़ाई तक सभी सावधानियां जरूर बरतेंगे। कौन सी हैं वो सावधानियां जो आपको बरतने की जरूरत है, जानने के लिए आइए आपको दिखा देते हैं ये खास रिपोर्ट।
तोरई की खेती लगभग पूरे भारत में की जाती है। दूसरी बेल वाली सब्जियों की तरह ही इसे भी साल में 2 बार बोया जाता है, पहले फरवरी मार्च में और फिर जून जुलाई में। तोरी की बुआई करते समय कुछ सावधानियां बरतें। उन्नत किस्म का बीज चुनना बेहतर होगा। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने 2 किस्में विकसित की है, पूसा स्नेह और पूसा नूतन। पूसा स्नेह उत्तरी मैदानी क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है। इसका फल चिकना, सीधा और दरमियानी लंबाई का होता है। रंग गहरा हरा, गुदा मुलायम, लेकिन छिलका सख्त होता है। तुड़ाई के बाद बेचने के लिए इसे काफी दूर तक भेजा जा सकता है। साथ ही इसमें अधिक तापमान सहने की भी क्षमता होती है। बुआई के 45 से 50 दिनों के भीतर फसल तैयार हो जाती है। इस दौरान किसान पहली तुड़ाई कर सकते हैं। एक हेक्टेयर में 120 क्विंटल तक पैदावार हो सकती है। पूसा नूतन का फल धारीदार होता है। ये दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के लिए उत्तम है। फल लंबा, सीधा और आकर्षक होता है। फलों का रंग हरा और औसत वजन 150 ग्राम होता है।
इसका भी गुदा मुलायम होता है। ये बसंत, ग्रीष्म और खरीफ दोनों फसलों के लिए उपयुक्त है। बोने के 45 से 50 दिनों में पहली तुड़ाई की जा सकती है। पूसा नूतन किस्म 1 हेक्टेयर में 160 क्विंटल तक पैदावार दे सकती है। तोरी की बुआई करते समय 1 हेक्टेयर के लिए 4-5 किलो बीज पर्याप्त होते हैं। बुआई करते समय पंक्ति से पंक्ति की दूरी 200 सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी 75 सेंटीमीटर रखें। अगर बात सिंचाई की करें तो गर्मी के मौसम में हर 5-6 दिन पर सिंचाई करते रहे। खरपतवार हटाने के लिए 2 बार निराई करें। फल वाली मक्खी से बचाव के लिए 1 लीटर पानी में 1 मिलीलीटर मैलाथियान 50 EC मिलाए और उसका छिड़काव करें।
तो जान लिया आपने, तोरी का अच्छा उत्पादन आप लेना चाहते हैं तो आपको कौन सी खास बातों का ध्यान रखने की जरूरत है। आइए बढ़ते हैं आगे और अब बुलेटिन में आपको बताते हैं मौसम के अनुसार खेती किसानी की कुछ खास बातों का हाल।
इस मौसम को ध्यान में रखते हुए जम्मू कश्मीर में धान की रोपाई कर लें किसान। जम्मू कश्मीर में मक्का की बुआई का कार्य भी कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर में ही इस समय किसान भिंडी की बुआई भी कर लें। वहीं टमाटर, शिमला मिर्च और लाल मिर्च की बुआई का कार्य भी किया जा सकता है। तो केसर की खेती के लिए खेतों को अच्छी तरह से तैयार कर लें। वहीं हिमाचल में मक्का और भिंडी की बुआई का कार्य कर सकते हैं किसान। और हिमाचल प्रदेश में ही बीन्स की बुआई भी की जा सकती है, इसके लिए भी तैयारियां कर लें किसान। तो वहीं धान की रोपाई के लिए भी खेतों को अच्छी तरह से तैयार कर लें।
तो ये थी मौसम के अनुसार खेती किसानी की कुछ खास बातें। इसी के साथ बुलेटिन में वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का। आप कहीं मत जाइए, जल्द ही हाजिर होंगे। बने रहिए दूरदर्शन किसान पर और देखते रहिए MAUSAM KHABAR.
जानकारी जो किसानों के लिए हो लाभकारी, समस्याओं पर पड़ेगा समाधान भारी। कृषि की हर बात का ख्याल, कब कैसे की जाए बेहतर देखभाल, जानिए विशेषज्ञों के साथ। देखिए खेत खलिहान, सोमवार से शुक्रवार सुबह 7 बजे DD Kisan पर।
महका महका घर आंगन, हरियाली से खिलेगा तन मन। छत पर छोटी सी बगिया, जरूरत भी पूरी, शौक भी पूरा। देखिए छत पर बागवानी, शनिवार सुबह 9 बजे।
ब्रेक के बाद दूरदर्शन किसान के मौसम खबर में आप सभी का फिर से स्वागत है। आइए बुलेटिन में एक बार फिर आपको मौसम के लिहाज से खेती किसानी की कुछ और खास बातों के बारे में बता देते हैं।
हिमाचल प्रदेश में मक्का, सोयाबीन और लोबिया की बुआई का कार्य कर लें। बात करेंगे उत्तराखंड की तो धान की रोपाई का कार्य कर लें किसान। वहीं उत्तराखंड में ही इस समय सोयाबीन की रोपाई का कार्य कर सकते हैं। बात करें पंजाब की तो यहाँ धान की बुआई का कार्य कर लें किसान और साथ ही पंजाब में धान की रोपाई का कार्य भी सावधानी पूर्वक पूरा कर लें किसान। पंजाब में मक्के की बुआई का कार्य इस समय किया जा सकता है, सावधानी पूर्वक कर लें इसकी बुआई। तो हरियाणा में कद्दू की बुआई का कार्य कर लें। वहीं हरियाणा में धान की रोपाई कर सकते हैं किसान, बिल्कुल अनुकूल मौसम है ये।
तो अभी आपने जानी मौसम के अनुसार खेती किसानी की कुछ और खास बातें। आइए बढ़ते हैं आगे और अब आपको बताते हैं आगे आने वाले 2 दिनों के दौरान क्या कुछ खास रहने वाला है मौसम के हाल में।
भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक कल उत्तराखंड में कहीं कहीं भारी बरसात का अनुमान जताया जा रहा है। इसके साथ ही पूर्वी उत्तर प्रदेश में आज और कल भारी से भारी वर्षा के आसार हैं। वहीं 2 दिन असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में भारी बरसात हो सकती है। इसके साथ ही उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में 2 दिन काफी भारी वर्षा की संभावनाएं हैं। वहीं 2 दिन बिहार और कल झारखंड में भारी से भारी बरसात देखने को मिल सकती है। बात करेंगे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और गुजरात की तो बता दें 2 दिन यहां भी कुछ इलाकों में भारी वर्षा का अनुमान है। तो 2 दिन मध्य महाराष्ट्र और कल मराठवाड़ा में भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही 2 दिन तटीय आंध्र प्रदेश और कल तेलंगाना में भारी वर्षा की संभावनाएं नजर आ रही हैं। वहीं तटीय कर्नाटक में 2 दिन कहीं कहीं भारी वर्षा हो सकती है। वहीं बता दें आपको 2 दिन पश्चिमी राजस्थान में कहीं कहीं गर्म हवाएं चल सकती हैं। तो कल उत्तराखंड और 2 दिन उत्तर प्रदेश में भी तेज हवाएं चलने के आसार हैं। असम और मेघालय में आज कहीं कहीं तेज हवाएं चल सकती हैं। तो 2 दिन बिहार और झारखंड में तेज हवाएं चलने का अनुमान जताया जा रहा है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और विदर्भ में 2 दिन तेज हवाओं के आसार बने हुए हैं। तो 2 दिन तटीय आंध्र प्रदेश में कहीं कहीं तेज हवाओं की संभावनाएं हैं।
तो इसी के साथ आज के मौसम खबर में बस इतना ही। उम्मीद है कि मौसम खबर से आपको जरूर मदद मिल रही होगी। मौसम का ताज़ा हाल और कृषि सलाह लेकर हम फिर होंगे हाजिर। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर। नमस्कार।